आरबीआई क्रेडिट पॉलिसी के कारण लास्ट फ्राइडे के सेशन में nifty bank nifty ने थोड़ा सा हमको डिप दिखाया है। अब क्या इस डिप को हम बाइंग के लिए यूज करें या ये शुरुआत है रिवर्सल की? रिवर्सल यानी क्या ये शुरुआत है अब मार्केट के डाउन ट्रेंड की? दोस्तों अगर आप सभी के मन में ये ढेर सारे क्वेश्चंस उठ रहे हैं तो आज की वीडियो में मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार, स्वागत करता हूं Prabhat Trading Service में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं इंपॉर्टेंट लेवल बताने वाला हूं कल के लिए, यानी 7 जून 2021 के लिए nifty bank nifty के। और अलॉन्ग विद this मैं आपको बताने वाला हूं तीन stock. जो पहला stock है वो है जस्ट डायल, दूसरा stock का जी से नाम है, नाम जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और मेरे को वीडियो का लाइक एम चाहिए 2500 लाइक, तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों आइए हम समझते हैं nifty bank nifty का व्यू कल के लिए। अभी जो निफ्टी है हमारा ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पे है, ठीक है। और मेरे को लग रहा है अब यहाँ से करेक्शन थोड़ा पूरा हो गया, कंसोलिडेशन थोड़ा पूरा हो गया, अब फिर से एक नई रैली स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों देखिए अभी क्या है, एस जी एक्स निफ्टी हमको दिखाई दे रहा है 15,800 के आसपास, और यूएस के मार्केट जो हैं बहुत तेज़ी से बंद हुए हैं, यानी बहुत चढ़ के बंद हुए हैं, यानी मार्केट मंडे को गैप अप खुलने वाला है, ठीक है। अब देखिए, अब आपको फ्रेश बाय कब करके चलना है, मेरी बात थोड़ा ध्यान सुनिएगा। आपको फ्रेश बाय करके चलना है इसके ऊपर, आप ये रजिस्टेंस देख पा रहे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है। तो कल के डेट में, मंडे के डेट में 15,680 के ऊपर बाय करके चलना है फ्रेश, ठीक है। तो फ्रेश बाय अबव 15,680 के ऊपर, एसएल क्या रहेगा 15,650 का, टारगेट वन क्या रहेगा 15,750 का, टारगेट सेकंड क्या रहेगा 15,800 का, टारगेट थर्ड क्या रहेगा 15,850 का। ये तीन टारगेट रहेंगे निफ्टी में। ऑल राइट, अच्छा अब सुनिएगा, अब 15,680 के लेवल तोड़ते ही you can do one thing, आप कॉल ऑप्शन, अगर मैं ऑप्शंस की बात करूं तो कॉल ऑप्शन में आप पंद्रह हज़ार, fifteen thousand six hundred fifty का आप कॉल ऑप्शन को बाय करके चल सकते हैं। ऑल राइट दोस्तों, अच्छा एक्सपायरी कौन सी होगी आप देख सकते हैं, हमारी एक्सपायरी होगी टेंथ ऑफ जून वाली, ठीक है, आप ध्यान रखिएगा। ये कल के लिए रणनीति है, यानी मंडे के लिए। ओके, सो ये है। अच्छा जैसे देखो अभी क्या ये रेंज बना रहा था, देखो रेंज बना रहा था, रेंज बना रहा था, जैसे सस्टेन करेगा ये निकल जाएगा। अगर ये लेवल टूट गया, मेरे को लग रहा है निफ्टी में 16,000 के लेवल देखने को मिलेंगे, लाइक 16,000 के, तो ध्यान रखिएगा आप इन सबको, ठीक है।
अच्छा, मान लो अगर गैप अप खुलता है, गैप अप खुलने के बाद क्या करने का है, आपको थोड़ा छोड़ना है, ठीक है, वहाँ पे आपको लीव करना है, वहाँ पे आपको गैप फिलिंग काइंड ऑफ देखने को मिलेगा, फिर यहाँ पे बुलिश हैमर बनते हुए दिखेगा, फिर आपको बुलिश हैमर का लो का एसएल रख के वहाँ पे बाय कर लेना है, ये भी आप काम कर सकते हैं, ठीक। तो ट्राई करना, हम या तो फ्लैट खुले तो बाय करें या तो डिप में तो बाय करें, ठीक है, ये रणनीति है हमारी दोस्तों, ठीक है। और सेलिंग के लिए तो देखो अभी मेरे पास कोई वो नहीं है, सेलिंग आपको तभी करके चलनी है जब हमारा 15,600 के नीचे क्लोज होगा। हमने क्या बताया था, बाय ऑन डिप करके चलना है निफ्टी को, तो ये लेवल टूटेगा ना ये, और प्लस ये सपोर्ट देखो, सपोर्ट टूटेगा तभी, कितना लेवल है आपका 15,600 के नीचे हमको सेल करके चलना है। अभी नहीं, मुश्किल है अभी, ऐसा अगर होगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में। ये है कल के लिए रणनीति निफ्टी में, और हमारा जो कहा हुआ जो है वो सही हो रहा है, जो हमने आपको analysis जो करके दी थी निफ्टी में वो सही हो रही है। 15,000 के हमने आप दोस्तों 15,000 के आसपास हमने आपको निफ्टी का analysis बनाया था और 700 पॉइंट चढ़ चुका है। 700 पॉइंट आप समझ सकते हैं, ये पावर है Prabhat Trading Service की, ठीक है। चलिए हम जान चुके हैं निफ्टी का व्यू, और देखो निफ्टी एक वही रेंज बना बना के ऊपर जा रहा है। Now ready, Nifty is ready to move up, let's wait and बस 16,000 के दर्शन होने वाले हैं इस मंथ, मेरे को लग रहा है ऐसा फीलिंग आ रही है, ठीक है। हम जानते हैं bank nifty का व्यू दोस्तों, देखिए bank nifty हमने क्या बताया था, आप काइंड ऑफ सेल कर सकते हैं अगर आप एक स्क्रीन ट्रेडर हैं 35,580 के नीचे, बहुत बड़ा आपको प्रॉफिट हमको देखने को मिला दोस्तों। हिट the like button यार अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, <laughs> ठीक है। इतना बारीकी से मैंने आपको बताया था कि देखो अगर आप स्क्रीन के सामने बैठते हो तो जैसे ही लेवल टूटेगा आप सेल कर देना बिना किसी पूछे, पुट ऑप्शन ले लेना, तगड़ा मोमेंटम देखने को मिला, राइट। लाइक करके उत्साह जरूर बढ़ाइएगा, ठीक है, ओके। अब नाउ कल के लिए यानी मंडे के लिए यानी <coughs> सेवेंथ ऑफ जून के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 मिनट के चार्ट पे एक रेजिस्टेंस बनते हुए दिख रखा है, ये वाला, ठीक है, और एक ये वाला, ठीक है। तो हमको कल बाय करके चलना है, अ, 35,360 के ऊपर, ठीक है। तो बाय अबव 35,600 कितना, thirty five thousand, sorry, 35,360। <laughs> तो आपको बाय करके चलना है 35,360 के ऊपर। एसएल क्या रहेगा 35,290 का, टारगेट वन क्या रहेगा 35,550 का, सेकंड टारगेट रहेगा thirty five thousand, अ, सेकंड टारगेट रहेगा 35,650 का, थर्ड टारगेट रहेगा, एक्सट्रीम टारगेट दे रहा हूँ 35,800 का। हाँ जी, 35,800, ये है कल के लिए रणनीति, ठीक है। तो जैसी लेवल तोड़ेगा ये कंटिन्यूशन पैटर्न है और ये निकल जाएगा शूटअप करने के लिए, ठीक है। इस केस में 35,340 का लेवल तोड़ते you can do one thing, आप अगर हम ऑप्शंस की बात करें तो 35,300 का आप कॉल ऑप्शन बाय करके चल सकते हैं दस वाली 10 जून की एक्सपायरी का। ये रणनीति है कल के लिए। इसमें भी वही है, गैप अप खुलता है, अवॉइड करना है, थोड़ा गैप फिलिंग होगा, वहाँ पे हैमर बनते हुए दिखेगा। कौन सा हैमर? बुलिश हैमर, वहाँ पे आपको कंसिडर करके चलना है बाइंग के लिए, <laughs> ठीक है, ये है। अच्छा देखो जो, जो करेक्शन पूरा पूरा करना था वो निफ्टी, वो सॉरी वो bank nifty कर चुका। देखो यहाँ पे बेस बनाया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, कंप्लीट कर चुका। अब हर बार यही कंटिन्यूशन पैटर्न फॉलो हो रहा है। Now I am damn sure ये धीरे धीरे ऊपर जाने वाला है, प्रोबेबिलिटी यही है। ऑल राइट दोस्तों, हम जान चुके हैं bank nifty का व्यू। ओके, अच्छा bank nifty को हम सेल कब करके चलेंगे? जब हमारा bank nifty 35,200 के नीचे निकलेगा। ये एक्सेप्शन केस है, अगर, अगर हो, अगर ऐसा होगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में। यानी 35,200 के नीचे हम सेल बिलो करके चलेंगे, सेल बिलो ऐसा होगा नहीं, अब देखते हैं, ठीक है, ये है। बाकी मेरे को लग रहा है bank nifty लेगार्ड नहीं बनेगा, bank nifty में भयंकर रैली आने वाली है। अच्छा अगर देखो मैं आपको डेली के चार्ट पर दिखाऊं दोस्तों, दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए 5 सेकंड में कौन से पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। तो जिसने 5 सेकंड के अंदर ये बोला है कि एंगल्फिंग कैंडल बन रही है, आप एब्सोल्युटली राइट हैं, बिल्कुल ये एंगल्फिंग कैंडल बन रही है। And you know very well कि जैसे ही कल के डेट में 35,800 कटेगा ना, मैं बता दूं भयंकर शूटअप रैली देखने को मिलेगी, क्योंकि बेचारा bank nifty फंसा पड़ा है, काइंड ऑफ डबल टॉप है। ये निकलते ही इतना रॉकेट बनेगा, 36,000 का लेवल नाप देगा आराम से तुरंत, ठीक है। तो ये है कल के लिए रणनीति। हाई तोड़ेगा, एक्टिवेट हो जाएगा बुलिश एंगल्फिंग और तगड़ा मोमेंटम देने वाला है। bank nifty नहीं चला, निफ्टी तो एक ऑल टाइम हाई नाप चुका है, bank nifty नहीं चला, यानी bank Nifty has more potential than Nifty. तो इसीलिए हम क्या करके चलेंगे, इसको कंसिडर करके चलेंगे। हम पूरा इन डेप्थ जान चुके हैं निफ्टी और nifty bank का analysis ऑप्शंस के साथ, ठीक है, कि आप कौन कौन से आप ऑप्शन को लेके चलेंगे। अगर आप nifty bank nifty के ऑप्शन ट्रेड चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं दोस्तों, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए जानते हैं अपने stocks के बारे में। जो हमारा पहला stock है उसका नाम है जस्ट डायल। देखिए जस्ट डायल को हमने आपको स्विंग ट्रेडिंग का stock भी दिया है और जस्ट डायल मेरे को लग रहा है ये मंडे के डेट में यानी कल के डेट में भागना भी चाहिए। अच्छा हुआ क्या है, देखो इसका ब्रेकआउट है, ठीक है, और इसका भी ब्रेकआउट है। Now it is holding this level, right. Now what I am thinking कि ये कल भागने वाला है। आइए अब समझते हैं 10 मिनट के चार्ट पर। देखो जी 10 मिनट के चार्ट पे क्या दिख रहा है आपको, एक चीज़ बनते हुए, एक आपको चीज़ बनते हुए दिख रखा है, इसका ब्रेकआउट हो चुका है। Have a look guys, right. तो ब्रेकआउट हो चुका है 950 के ऊपर, ठीक है। तो हमको क्या करके चलना है, बाय करके चलना है, ठीक है, 950 के जब तक ऊपर रहता है। अच्छा, अब अगर देखो मैं आपको पाँच मिनट का चार्ट दिखाऊं तो पाँच मिनट के चार्ट पे आप एक, एक क्लियर कट संकेत देख सकते हैं कि यहाँ पे ये हो रखा है, क्या हो रखा है, अ, एक काइंड ऑफ डब्लू पैटर्न भी बन रखा है ये वाला, ठीक है। तो हमें बाय करके चलना है जब तक हमारा जस्ट डायल 953 के ऊपर रहेगा। ऑल राइट, तो buy above 953, got it. SL क्या रहेगा, 948 का एसएल रहेगा, जो आपका टारगेट वन रहेगा वो रहेगा 964 का। Second target would be 972 का। These are the two targets, right, कल के लिए। तो बाकी ब्रेकआउट दे चुका है एंड मेरे को लग रहा है कि कल फॉलो थ्रू हम, कल हमें फॉलो थ्रू बाइंग हमें एक देखने को मिल सकती है, ठीक है, like kind of this, right, इस प्रकार से पैटर्न में। गॉट इट। ये है हमारा पहला stock. और देखो जस्ट डायल अभी तो भागा ही नहीं है, ये एक बड़ी यहाँ पे मूव बनाएगा, काइंड ऑफ इस टाइप की कैंडल बनाने वाला है ये, ठीक है। अब रेडी हो जाइए, बड़ी भयंकर मूवमेंट आने वाली है इसमें जस्ट डायल में, ठीक है। पहला stock हो गया, जानते हैं सेकंड stock. सेकंड stock है Grasim. You know Grasim looks quite interesting in this level. One day के चार्ट पर देखो, अगर आप समझेंगे, देखो वन डे के चार्ट पर ब्रेकआउट दे चुका है इस रेजिस्टेंस का, ये मल्टीपल, मल्टीपल रेजिस्टेंस था यहाँ पे। देखो, अ, अ, पहला, दूसरा, तीसरा ब्रेकआउट, राइट। Now सोचो डेली के चार्ट पर ब्रेकआउट, अब हमको बाय करके चलना है। Now let shift your chart to ten minute. अब क्या आपको एक रेजिस्टेंस बनते हुए दिख रखा है? यस ऑफ कोर्स यस। ये स्ट्रैटेजी बहुत आसान है, सरल है। ये कौन सी स्ट्रैटेजी है? पीडीएच। क्या? पीडीएच, प्रीवियस डे हाई। तो कल के डेट में हमको अगर 1507.50 के ऊपर हमें कैंडल क्लोज होते हुए दिखती है दस मिनट के, तो बाय करके चलना है। कितना? बाय अबव 1507.50। अच्छा, मैं काफ़ी लोगों को देखता हूँ ट्रेडिंग मतलब कैसे करते हैं वो लोग। मैं लेवल, मैं क्लोजिंग, मैं कैंडल क्लोज होने का वेट करता हूँ, वो कैंडल स्टिक्स बनी रही होती है, बाय कर लेते हैं। देखिए जी, आप अगर ऐसा करेंगे ना, कोई आपको सिखा नहीं सकता, मैं आपको बता दूँ, राइट। ऐसा मत करो, जो चीज़ें बता रहा हूँ उस पर फोकस करो, कैंडल क्लोज होने दो, ठीक है, तभी बाय करो। फिर आप बोलते हैं सर लॉस हो गया, ओके। तो समझिए इन बातों को, तो इसको भी बाय करके चलना है। एसएल क्या रहेगा दोस्तों? एसएल रहेगा पंद्रह सौ, फिफ्टीन हंड्रेड, अ, फोर का, टारगेट वन रहेगा आपका फिफ्टीन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री का, टारगेट सेकंड रहेगा आपका फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी का। So these are the two targets for the Grasim, right. तो कल के डेट में मेरे को लग रहा है हम अगर इसको सस्टेन करेगा तो ही आपको एक हमको फॉलो थ्रू बाइंग हमके तो हमको देखने को मिलेगी। बाकी थोड़ा अपना अपने थोड़ा अपना एक्सपीरियंस यूज़ करिए, ऐसा नहीं कि मार्केट नीचे हो आप ग्रासिम को बाय कर रहे हैं, ठीक है। You have to like Anticipate with the market, ठीक है, ध्यान रखना। तो अब देखो, अगर मान लो कल से मूवमेंट नहीं आई तो ऐ-, ऐसा नहीं कि परसों मूवमेंट नहीं आएगी, परसों हमको एक मूवमेंट देखने को मिल सकती है, यानी ये जा सकता है ऊपर, ठीक है। ये हमारा हो गया दो, दो stock. दोस्तों तीसरा stock जाने उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में अभी तक नहीं जुड़े हैं, आप जाके जुड़ सकते हैं। दोस्तों टेलीग्राम चैनल हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे <laughs> आप फ्री ऑफ कॉस्ट, अ, ट्रेड पा सकते हैं nifty bank nifty के stocks के। दोस्तों लास्ट फ्राइडे को हमने आपको stocks दिए थे, ठीक है, और अदानी इंटरप्राइजेस दिया था। ये मेरा थोड़ा सा रिग्रेटिंग वाला ट्रेड था, मैंने दिया था, हमको लॉस में निकलना पड़ा थोड़ा बहुत। बाद में ना सौ से डेढ़ सौ, सवा सौ रुपये ऊपर गया था। I was so much regretting. ऐसा होता रहता, अब क्या करें, ठीक है। थोड़ा सा मैंने गलत एंट्री वहाँ पे मैंने कर दी थी, इसीलिए वहाँ पे हमको निकलना पड़ा, नहीं तो अगर हम सही एंट्री लेते we could have holded it, ठीक है, हमने उसको होल्ड किया होता। उसके बाद हमने आपको दिया बिरला सॉफ्ट, बढ़िया भागा, तगड़ा भागा, प्रॉफिट हमने पूरा फुल बुक किया, ठीक है। नीचे आएंगे दोस्तों, अब हम आपको पहले से दे रहे हैं, राइट, पहले से हम आपको, अ, लेवल दे दे रहे हैं ताकि आपको टाइम मिले, ठीक है। हम और भी बेटर कर रहे हैं चीज़ों को। हमने आपको फिर दिया था सोनाटा सॉफ्टवेयर, अच्छा चला दोस्तों, टारगेट अचीव किया सोनाटा सॉफ्टवेयर ने। I hope आपने प्रॉफिट बुक किया होगा दोनों stock में। सो ये थे हमारे stocks. और दोस्तों nifty bank nifty में ज़रूर आपने कुछ ना कुछ बनाया होगा पैसा हमारे analysis के थ्रू। तो इसमें ज्वाइन होने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसमें link है, क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। जानते हैं थर्ड stock, थर्ड stock है बंधन बैंक। बंधन बैंक का देखो डेली के चार्ट देखें तो डेली के चार्ट पे देखो क्या बनते हुए दिख रखा है यहाँ पे। It's a clear cut breakout, breakout है। Now it is it, it has created a bullish engulfing. मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या हो रखा है बताओ, bullish engulfing, right, bullish engulfing. तो कल के डेट में बाय करके चलना है, कितने के ऊपर, दस मिनट का चार्ट पे आता हूँ मैं। कल के डेट में बाय करके चलना है, होल्ड ऑन, इसके ऊपर, ठीक है, इसके ऊपर, और ये भी है हमारा, ठीक है। तो ये आपका लेवल कितना है, आपका लेवल है तीन सौ सोलह का, ठीक है। तो लिखता हूँ मैं यहाँ पे बाय अबव थ्री हंड्रेड सिक्सटीन, एस एल क्या रहेगा थ्री हंड्रेड फोर्टीन पॉइंट फिफ्टी का। दोस्तों टारगेट रहेगा आपका, वो मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, राइट। सो ये हैं हमारे आज के stocks. आज की वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। मैं आऊँगा, कमेंट आपके पढ़ूंगा, और ठीक है, और आप लोगों के कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और इसी प्रकार से वीडियोस पाने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें। टिल then जय हिंद, नमस्कार आप सभी को।